हेलो स्टुडेंट ग्रिन केमिस्टी चैनल में आप लोगं का स्वागत है हम लोग आज की वीडियो में प्रमानू तो था अनू के बारे में अच्छी तरह से समझने का प्रियास करेंगे तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं देखिए प्रमानू अर्थात एटम देखिए डाल्टन एक बैग्यानिक था जिसके अनुसार कहा गया कि प्रमानू और विभाजी है अर्थात प्रमानू को बिभाजित नहीं किया ज़सकता है लेकिन कुछ विग्यानिकों के द्वारा इनके कथना को निरस्त कर दिया गया अर्थात रद कर दिया गया क्योंकि प्रमानों से भी छोटा कन प्राप्द वर्थात प्रमानों को भी वाजित करके उसके अंदर से भी कुछ कन प्राप्द हो जैसे इलक्ट्रोन प्रोट्रोन येट्रोन आदी तो चलिए हम लोग इसका पहले प्रिवासा देख लेते हैं तो देखिए किसी तत्व का वह सुक्षतमकन जिसमें उस तत्व के सभी गुन पाए जाते हैं एवं रासाइनी के विक्रिया में भाग लेता है प्रमानों का लाती है कहने का अर्थे क्या हुआ कि प्रमानों जो है वह तत्व का सबसे सुक्षतमकन है जिसमें उस तत्तु के सभी गुन पाये जाते हैं अर्थाथ अगर उस तत्तु के एक परमानों का धिन कर लिया जाए और उस परमानों के बारे में पता कर लिया जाए तो उस तत्तु के बारे में भी उस तत्तु के गुन के बारे में भी पता हो जाता है तो तत्तु का सबसे सुक्षतम क्या है परमानु जैसे कि हम लोगों ने तत्तु के परिवासा से जान चुके हैं तो देखिए एक तरह से परमानु को गोलाकार माना जाता है और कहा जाता है और परमानु के बीच में एक नाभिक होता है और उस नाभिक के चारो ओर कक्षा होती है और उस कक्षा में इलक्ट्रॉन चक्कर काड़ता है और नाभिक जो है वह धना विसित होता है और कक्षा में जो इलक्ट्रॉन होते हैं वह रीना विसित होते हैं तो नाभिक के अंदर जो मुख्य रूप से प्रोटोन और न्यूट्रोन पाया जाता है और इन दोनों को मिलाकर नुकलियोंस कहा जाता है तो देखिए इस तरह से याद रखना है कि परमानों गोलाकार होता है इसके के अंदर में नाभिक होता है और इस नाभिक के अंदर प्रोटोन और न्यूट्रोन पाए जाते हैं इसके अलावा भी और सारे कन पाये जाते हैं लिकिन मुख्य रूप से प्रोटान और न्यूटान पाये जाते हैं और इसके कक्षा में री नावेसिति इलप्टान इस नाभिक के चार और चक्कर काटते रहता है तो देखिए उसके बढ़ क्या है परमानों के अंदर एक धना वेशित के अंदर होता है जहां इसकी अधिकान समात्रा नीत रहती है इसे नाभिक कहते हैं ठीक है? अब इसके बाद लोग परमानों संख्यां के बारे में जानते हैं देखिए परमानों संख्यां यानि एटोमिक नंबर किसी तत्य के परमानू के नाभिक में उपस्तित प्रोटाउन की संखियां तत्य की परमानू संखियां कहला दिये इसे जैड से या इसे जैड द्वारा सुजित किया जाता है देखी तो परमानू संखियां किसे कहा जाता है जो यह परमानू है, इस परमानू के अंदर में proton and l ultone होता है, तो इसमें जितना proton है, उस proton की संख्यां को ही उस परमानू का परमानू संख्यां करेंगे, ठीक? और देखिए, तो क्या होग नाभिक में उपस्थित proton की संख्यां, प्रोटान को प्रयाई P से सुझित किया जाता और देखिए या तो तत्यू की परमाण। संख्या बराबर होता है कक्षाओं में उपस्तित इलक्टरॉन के संख्यां कि 저いつंब इतना प्रोटॉन होगा किसी भी पर्माणू में उतना इलक्टरॉन भी होगा इसी कारण प्रमानों क्या होता है उदासीन होता है जितना धनावेश उतना रिनावेश अर्था धनावेश और रिनावेश दोनों मिलके क्या करता है प्रमानों को उदासीन बना देता है ठीक तो इसलिए जितना प्रोटॉन होगा उतना इलक्टॉन भी होगा और इसलिए प् केते हैं यह ब्रबर देखते हैं । अब देखे प्रमानुद्रभिमान संख्यां के अंदर उ कि सच्ठीब के परमॉन फेंदर उपस्थित ब्रोतोन निट्रॉन की शंखिया के योग को दर्विमान संखिया या प्रमानु दर꺼ीक उल्मां संखिया कहते हम। इसे एस सुचित क्या चाहिता संख्याना तेक है किशी भी प्रमानु में अ प्रमानु का ज़ो नभी उसा नभी के अंदर क्या होता प्रोटन लेट्रों तो जितना प्रोटन और जितना निउट्रों उन दोनों के योग को धॉज फिल मिकी क्या आं प्रोटॉन की संख्या यान क्या न्यूटॉन की संख्या यह बराबर प्रमादुरून संख्या प्रोटॉन की संख्या यान न्यूटॉन की संख्या देखिए एक हाइड्रोजन ही एक ऐसा तत्तु है जिसके अंदर में न्यूटॉन की संख्या जीरो होता है तो उसमें न्यू बाहर को दर साता है और उसके नीचे जो संख्यान लिखी होती है उसे परमानो दरभिमान संख्यां कहते हैं जिससे मान लीजियम को एक जामपन लेते हैं सोडियम का एने सोडियम का परमानों दरविमान तईस होता है तो उसको उपर लिखेंगे और इसकी परमानों संख्यां होता है तो इसको नीचे लिखेंगे तो उपर जो भी लिखा रहे तो कि वह परमानों भार हो गया जो नीचे होगा परमानों संख्यां हो गया ठीक देखि इसमें न्यूट्रोन की संख्यां ग्याद कीजी तो देखिए न्यूट्रोन यह नहीं हम लोग जानते हैं ए बराबर क्या आता है पी प्लस एन तो एका दिया हुआ है मान और पी का भी मान दिया हुआ है तो हम एन का मान निकाल सकते हैं देखिए ए बराबर क्या हो गया पी प संख्यां होती है उसी को प्रोटोन की संख्यां करते हैं तो एक यार दिया हुआ है अपना संख्या क्या निकालना है न्यूटोन की संख्या एन तब देखी न ब्राबर क्या हो जाएगा 11 उस तरब जाएगा 23 मेनस 11 तो कितना हो जाएगा दो और एक तीन में एक गया दो बचा दो में गया 12 तो इस तरह से न्यूटोन की संख्यां कितना कितनी हो गई 12 अब देखी अगला एक जमपल है कार्बन बार है और कार्बन चबद है मैं सबसे पहले को इलक्ट्रोन की संख्यां निकलना है उसके बद प्रोट्रोन की संख्यां निकलना है उसके बद न्यूट्रोन की संख्यां निकलना है अर्थाथ इलक्ट्रोन प्रोट्रोन न्यूट्रोन की संख्यां निकलना है देखिए कार्बन बार है और कार्बन चाओद बेलू निकालते हैं तो इलक्टॉन की संख्यां क्या होता है हम लोग पीछे जान चुके हैं कि जितना परमानु संख्यां होता है जैड उतना प्रोटॉन की संख्यां और उतना इलक्टॉन की संख्यां तो पहला वाला में क्या हो जाएगा परमानु जैड क्या होगा भार दिया हुआ है अर्थात अब दिखे सबसे पहले कारबन 12 के लिए हम लोग निकाल लेते हैं करवन 12 करवन 12 में देखे क्या दिया हुआ है तो हम लोग जानते हैं यह वराबर क्या होता है पी पलस एन तो यह का वेलू कितना है बार है अब बराबर देखिए मोग जानते हैं कारवन का परमन संख्यां कितना होता है और देखिए पलस कितना एन तो यहां से गरम निकाल लेंगे तो क्या होगा 12 मैनस शेयर था श्याइट न्यूट्रोन की संख्या अब देखिए अब यह कही वारे में कारवन 12 के लिए सबसे पहले जो नोग नेकाल रहे हैं कि पहला नाम बहरां में क्या हो जाएगा और इन्वेट pln की संख्यां जितना प्रोटोन ऐैलोको प्रोटोन को संख्यां कारवन ही तो Himself होने जने यह टेक्रन की शान अच्छा होका घ्रते ए लक्रौन की संख्यां ये यहिसे खाले तो आं आ है से कि सतीसरा नमबर रोट और इसके लिए तब लोट में कि अव्य प्याच यहीफ के लिए 12-3 के लिए अब देखलते हैं मैं यहां पर एक आक हो गया एल यह दिया हुऊ है शही है एक दिया हुआ छो टीन सब्सक्राण वर अंनुध डिघ़लीों 14 तो हम लोग सबसे पर एन निकाल लेते हैं तो एन बराबर क्या हो जाएगा ए माइनस पी यह का मान 14 और फिर पी का मान 6 तो कितना हो जाएगा अच्छेदू 8 12 तो देखिए इतना हो जाएगा है निट्रोन की संख्या एब हो उसके बाद देख लिए पहला नमबर में क्या दिव इलक्टॉन की संख्या जितना प्रह टॉक्टौन Rider प्रोटॉन की संख्या भी छह है अब सिर्फ न्यूटॉन की संख्या यहाँ पर क्या हो गया ज्यादा यार्ड यानि आट पहले वीडियो में जो हम लोग अनुग के बारे में बढ़ाएंगे तो मैं उम्मिद करता हूं आप लोगों को यह समझ में आया होगा और आप लोग इस तरह का प्रशन और अभ्यास कीजिए किताबों से चलिए कि